पटना में बेरोजगारों को झांसा देकर नौकरी के नाम पर ठगने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। नमस्कार, मैं साक्षी डोबरियाल और आप देख रहे हैं news ten India. आपको बता दें कि जालसाजों द्वारा बेल्ट्रॉन कंपनी की फर्जी वेबसाइट बनाकर ठगी की जा रही थी। शातिरों ने बेल्ट्रॉन की मूल वेबसाइट से मिलती जुलती फर्जी वेबसाइट बनाई और फिर नौकरी के लिए बाकायदा वैकेंसी भी निकाल दी। इस फर्जी वेबसाइट के माध्यम से जालसाज शातिरों ने अभ्यर्थियों से ठगी का मंसूबा पाल रखा था। इस मामले में बेल्ट्रॉन की परियोजना पदाधिकारी जाहिद लतीफ ने पटना के शास्त्री नगर थाने में अज्ञात जालसाजों के खिलाफ केस दर्ज कराया है। बेल्ट्रॉन ने लोगों से ऐसी फर्जी वेबसाइट से बचने की नसीहत दी है और कहा कि लोग फर्जीवाड़े के चक्कर में ना पड़े। शास्त्री नगर थाने की पुलिस ने इस पूरे मामले का अनुसंधान शुरू कर दिया है। बेल्ट्रॉन की ओर से दर्ज एफ I R में यह बताया गया कि बेल्ट्रॉन की मूल website B S E D C dot Bihar government dot in है, जबकि शातिरों द्वारा बनाई गई फर्जी website B S E D C government dot in है, जबकि शातिरों द्वारा बनाई गई फर्जी website B S E D C dot Bihar government dot com dot in है। मूल वेबसाइट से मिलती जुलती ही फर्जी वेबसाइट पर नौकरी की वैकेंसी भी निकाली गई है। जब नौकरी के लिए आवेदन देने वाले लोगों ने विभाग से संपर्क स्थापित किया, तब इस फर्जीवाड़े का खुलासा हो सका। बेल्ट्रॉन के अधिकारियों का कहना है कि उनके यहां से नौकरी के लिए किसी तरह की कोई वैकेंसी नहीं निकाली गई है। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी ये खबर कैसी लगी और अब तक आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो जरूर करें।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर वीडियो सबसे पहले देख पाएं। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।